नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं प्रधानमंत्री विद्या चैनल और NCERT official में हूं धर्मेंद्र सिंह। चलिए आज आपको हम लेकर चलते हैं ऐतिहासिक पस मंजर में, जहां पर वाल्मीकि रामायण से उद्धृत एक बहुत ही एक पस मंजर लेकर आया हूं। जब रावण सीता माता को उठाकर ले जा रहा था तो उस समय एक शौर्य की पराकाष्ठा हुई थी जो बहुत लोगों ने पसंद की, जो भी रामायण हमने टेलीविज़न पे देखी। तो बिल्कुल जटायु शौर्यम के रूप में आज हम एक बहुत ही शानदार पाठ यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं। कक्षा नौ के विद्यार्थियों के लिए ये सेशन बहुत ही महत्वपूर्ण। इससे संबंधित क्या लर्निंग आउटकम्स हो सकते हैं, इस पर भी हम अपनी नज़र दौड़ाने की कोशिश करेंगे। टेलीविज़न स्क्रीन पर बीच बीच में आपको कुछ डिस्क्रिप्शंस दिखेंगे, जैसे कि ये Email ID और टेलीफोन नंबर। इन दोनों का उपभोग करते हुए आप हमसे जुड़ सकते हैं, अपने प्रश्न हमसे पूछ सकते हैं। समय की बाध्यता की वजह से सीधा सीधा मैं अपने जो एक्सपर्ट हैं, जो कि स्टूडियो में मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है, उनका स्वागत कर देता हूँ। बहुत बहुत स्वागत है डॉक्टर वेद प्रकाश मिश्रा जी।
धन्यवाद।
तो और नए वर्ष की आपको हार्दिक शुभकामनाएं।
<laughs> आपको भी बहुत बहुत शुभकामनाएं।
और नए वर्ष में ही आप शौर्य की बात कर रहे हैं, तो जटायु शौर्यम जो कि एक बहुत ही मर्मस्पर्शी उद्धरण है, मैं चाहता हूँ कि जल्दी से आप इस पर आ जाएं।
नए वर्ष में शौर्य की बात आपने कहा, तो इसमें ये हमें समझना चाहिए कि केवल नए वर्ष में नहीं, शौर्य से युक्त तो व्यक्ति को हर समय होना चाहिए, चाहे नया साल हो, पुराना हो या मध्य का समय हो। शौर्यता से तात्पर्य है अपने कर्तव्य के प्रति सजगता। हम आज जो पाठ पढ़ने वाले हैं वो इसी को इंगित करता हुआ पाठ है। हम पढ़ते हैं, सुनते हैं, अनेक जगहों पर देखते हैं कि भारतीय संस्कृति सबसे महान है। लोग ऐसे नारा के साथ में हर समय अपने आप को प्रस्तुत करते हैं। वो क्यों है, कैसे है, उसके लिए केवल एक दो लोग जिम्मेदार नहीं हैं, लेकिन पूरी की पूरी इस पर एक श्रेणी है, पूरी की पूरी तांता लगा हुआ है, ऐसा समझ सकते हैं। यहाँ के पशु पक्षी, लोग, हर कोई भारतीय संस्कृति को महान बनाने में अपना योगदान दिया है। और जो भी परोपकार के लिए या सामाजिक सुख को देखते हुए, सामाजिक जो उत्तरदायित्व है उसको वहन करते हुए कार्य करता है, तो आज का ये पाठ ये गवाही देता है, आज का पाठ एक प्रतिमान है कि उसे युग युगांतर तक याद किया जाता है। दो चार दिन की बातें नहीं होती है। किसी संस्कृति को बनाने में, सभ्यता को बनाने में लाखों वर्ष लगते हैं, तब जाकर के कहीं भविष्य में उसका उदाहरण प्रस्तुत किया जाता है। आज जो पाठ हम पढ़ रहे हैं, ये पाठ एक आप ऐसा कह सकते हैं कि सामान्य होते हुए असामान्य व्यक्तित्व की है। न केवल वह हमारे लिए प्रतिमान बना, अपितु एक ऐसा मार्ग प्रशस्त कर गया जो मार्ग हम सब के लिए अनुकरणीय है, हम सबको वैसा करना चाहिए। भगवत गीता में श्री कृष्ण कहते हैं, यद्यदा चरति श्रेष्ठः तत्तदेवेतरो जनाः स यत् प्रमाणं कुरुते लोकस्तदनुवर्तते। तात्पर्य ये है कि यत यत आचरति श्रेष्ठ, जो श्रेष्ठ व्यक्ति लोग हैं, जो समाज के बड़े लोग होते हैं, वो जिस प्रकार से आचरण करते हैं, तत्तदेवेतरो जनाः, इतरो ज, इतरः ये अन्य जनाः सन्ति, जो बाद के लोग होते हैं वो उत्तरवर्ती पीढ़ी भी वैसा ही आचरण करती है, वो उन्हें देखकर चलती है। आप अभी समाज में उदाहरण देखते होंगे कि अगर कोई बहुत प्रसिद्ध व्यक्ति हो, अभिनेता हो या नेता हो, जिस प्रकार की हेयर कटिंग में आता है, जिस तरह के कपड़े पहनता है, उसके फैंस लोग जो होते हैं वैसा ही करना शुरू कर देते हैं। सयत प्रमाणम कुरुते, वो जिस प्रकार का कार्य करता है वह प्रमाण बन जाता है। लोकस्तदनुवर्तते, समाज के अन्य लोग भी वैसा ही व्यवहार करना शुरू कर देते हैं। व्यवहार सिद्ध है ये बात। तो इतिहास के पन्नों में हम देखते हैं, जब रामायण पढ़ते हैं, हमारे देश की सबसे प्रसिद्ध पुस्तक है, लगभग 300 से अधिक उसके एडिशंस हो चुके हैं। अलग-अलग लोगों ने अपनी-अपनी भाषाओं में अलग-अलग प्रकार से रामायण का वर्णन किया है। तो मूल जो रामायण है वाल्मीकि कृत है, उस वाल्मीकि कृत रामायण से कुछ श्लोक उद्धृत करके आज के पाठ में समाहित किए गए हैं, जो पक्षीराज जटायु से संबंधित हैं। जटायु के विषय में आप जानते होंगे कि रामायण में एक ऐसा पात्र है जिसने स्त्रीत्व की अस्मिता के लिए, एक स्त्री की रक्षा के लिए अपनी जान न्यौछावर करता है। वह अपने कर्तव्य को समझता है कि भले मैं पक्षी हूं, लेकिन भारतवर्ष के पक्षी का भी यह कर्तव्य है कि जब स्त्री की गरिमा को आंच आने लगे तो वह अपने आप को समर्पित करते हुए, अपने प्राणों की आहुति देते हुए उसकी रक्षा करे। ये एक सीख देकर के जटायु हमें गया कि यदि हम ऐसा कर सकते हैं, पक्षी होने के साथ-साथ ऐसा कर सकते हैं, तो फिर मानव को तो करना ही चाहिए। ऐसी शिक्षा हमें देता है।
अगर हम भारतवर्ष की प्राचीन सभ्यता संस्कृति जो पुस्तकों में पढ़ते हैं उसके अगर अनुयायी होते हैं, वैसा करने में हम भी समर्थ होते हैं, तभी वास्तव में हम उस गुरुता को, उस गरिमा को पुनः प्राप्त कर पाएंगे। ये तो जटायु का कर्तव्य था। जरा जटायु के बाद आज के लोगों का कर्तव्य देखिए। उसके इसी आचरण की वजह से हजारों नहीं अपितु लाखों वर्ष बीतने के बाद भी उसका यह आचरण आज भी भारतवर्ष में याद किया जाता है। उसके स्मरण के लिए, उसकी यादगार में आपको पता होना चाहिए कि केरल में एक ऐसा स्थान है, हम चित्र में देख सकते हैं कि यह जटायु का एक मंदिर बना हुआ है। जटायु के स्मरण के लिए ये एक स्मरणीय स्थल बना हुआ है। कहते हैं कि इसी स्थल पर जटायु ने अपने प्राणों का उत्सर्ग किया था। यह केरल के कोल्लम जिले के चांदया मंगलम गांव में स्थित स्थान है। ये मान्यता है यहाँ के लोगों की कि जटायु ने इसी स्थल पर सीता जी के प्राणों की रक्षा करने के लिए अपने प्राणों की आहुति दी थी। सीता जी को बचाने के लिए अपने आप को यहीं पर समर्पित किया था। चित्र में यह बहुत बड़ा दिख रहा है यद्यपि, तथापि इससे भी भयंकर रूप में वहां पर है और बहुत ही दर्शनीय स्थल है। तो ये भारतवर्ष की संस्कृति है कि जिसने समाज के हित में स्त्री की गरिमा के लिए अपने प्राणों की आहुति दी, उसका स्मरण लाखों लाखों वर्ष के बाद भी किया जाता है।
क्या बात है।
वह एक आदर्श प्रतिमान बनता है। आज हम ऐसे जटायु के विषय में पढ़ने वाले हैं कि जो रावण चलने पर जिसके धरती कपती थी, इंद्र जैसे देवता जिसके घर में बंदी बन चुके थे, ऐसे रावण के सामने भी खड़ा होकर के कितने गरिमापूर्ण स्वर में उसे ललकारता है, उसके कर्मों के लिए दुत्कारता है। जो गलत है वो गलत है, वह मरना स्वीकार करता है, लेकिन अपने कर्तव्य से पीछे हटना स्वीकार नहीं करता। वह हमें इस प्रकार प्रेरणा करता है कि सामने वाला व्यक्ति यदि गलत है तो कितना भी बड़ा क्यों ना हो, चाहे धन से हो, बुद्धि से हो, शक्ति से हो, लेकिन उसे उंगली जरूर दिखाना चाहिए, उसे उसके गलती का एहसास जरूर कराना चाहिए। यही हम आज के इस पाठ में पढ़ेंगे। जटायोः शौर्यम्, यह रामायण से उद्धृत पाठ है, जैसा कि हमने देखा था। स्लाइड के माध्यम से हम इसे और उच्चारण भी करेंगे, इसको और अच्छी तरह देखेंगे कि अत्र वाल्मीकि विरचिते काव्ये वर्णितस्य अस्य पाठ्यांशस्य तावत् वर्णने जटायु रावणयोः युद्धस्य वर्णनं वर्तते। पक्षिराजो जटायुः पंचवटी कानने विलपन्त्याः सीतायाः करुणक्रन्दनं श्रुत्वा तत्र गच्छति। तत्र सीतापहरणे निरतं रावणं तस्मात् निन्द्यकर्मणः निवृत्त्यर्थं प्रबोधयति। परञ्च अपरिवर्तितमतिः रावणः तमेव अपसारयति। ततः पक्षिराजः तुण्डेन पादाभ्यां पादाभ्याञ्च प्रहरति, स्वनखैः रावणस्य गात्राणि विदारयति। एवञ्च बहुविधाक्रमणेन रावणः भयधन्वा भग्नधन्वा हतसारथिः हताश्वः व्रणी वीरथश्च संजातः। खगाधिपस्य पुनः पुनः अतिशय प्रहारैः व्रणी महाबली रावणः मूर्छितो भवति। वह मूर्छित हो जाता है बार बार आक्रमण करने से, जटायु के प्रहार से घायल रावण। उसका वर्णन यहाँ वाल्मीकि ऋषि करते हैं। तदा सा करुणा वाचो विलपन्ती सुदुःखिता वनस्पतिगतं गृध्रं ददर्शायत लोचना। श्लोकों के अर्थ को समझने के लिए उनका अन्वय किया जाता है। अन्वय का सामान्य सा अर्थ आप ये समझ सकते हैं कि अर्थ संगति के लिए उनके जो पद हैं, श्लोक के पदों का यथाक्रम से व्यवस्थापन किया जाता है। तो अन्वय इस श्लोक का हम इस प्रकार देखेंगे कि तदा सुदुखिता करुणाह वाचः विलपंती, तदा माने तब, उस समय। इसके पहले भी बहुत सारे श्लोक हैं, यहाँ पर केवल दस श्लोक रखे गए हैं पाठ्यांश में, तो हम केवल दस श्लोकों की चर्चा कर रहे हैं। जब सीता का अपहरण रावण ने किया, तदा तदानीन समये, उस समय, सुदुखिता करुणाह वाचः, सुदुखिता अत्यंत दुखित होकर के, करुणाह वाचः करुण वाणी से, विलपंती विलाप करती हुई, रुदंती, आयतलोचना, आयतः आयते लोचने यस्याः सा आयत लोचना। आयत का अर्थ होता है दीर्घ, बड़े नेत्रों वाली, सा बड़े नेत्रों वाली, सा सा अर्थात वह सीता। वनस्पति गतम गृध्रम ददर्श, वनस्पति में अर्थात जंगल में रहने वाला जो गृध्र था उस गृध्र को देखा। गृध्र माने गिद्ध या गिद्ध जो हिंदी भाषा में बोलते हैं, तो उस गृध्र को ददर्श, लिट लकार का प्रयोग है, देखा।
देख करके क्या कहती हैं, जटायो पश्य मामार्य ह्रियमाणाम अनाथवत अनेन राक्षसेन्द्रेणा करुणम पाप कर्मणा। यहाँ पे संबोधन कर रहे हैं, हे आर्य जटायो। आर्य शब्द श्रेष्ठता का वाचक है, आर्य कहते थे, तो संबोधन करके कह रहे हैं।
जी जी।
यहाँ पर यह ऐसा दृष्टांत है एक जो मनुष्यों के लिए और पशुओं के लिए समान व्यवहार देखने को मिलता है।
हम्म हम्म।
आप इतिहास में देखेंगे तो आर्य शब्द राजाओं के लिए प्रयोग किया जाता था कि हे आर्य माने हे श्रेष्ठ, कुल श्रेष्ठ, राजाओं में श्रेष्ठ, मनुष्यों में श्रेष्ठ, किसी के लिए भी कर सकते हैं। तो यहाँ सीता जी जटायु के लिए संबोधन करती हैं कि हे आर्य जटायु, अर्थात हे श्रेष्ठ जटायु, अनेन पाप कर्मणा राक्षसेंद्रेण, यह जो पाप कर्म से युक्त राक्षसेंद्र, राक्षसेसु इंद्र राक्षसेंद्र, अर्थात राक्षसों में जो इंद्र माने स्वामी, राक्षसों का जो स्वामी है, इसके द्वारा अकरुणम, यह कैसा है, करुणा रहित है।
हम्म हम्म हम्म।
अगर करुणा युक्त होता तो मुझे ले ही नहीं जाता, तो करुणा रहित जो यह राक्षसेंद्र है वह अनाथवत, हमें कैसा समझ रहा है कि मेरा कोई नाथ नहीं है, मेरा कोई स्वामी नहीं है, तो अनाथ के समान मुझे ह्रियमाणाम माम पश्य, मुझे देखो। ह्रियमाणाम अर्थात हरण करता हुआ, ये मेरा हरण कर रहा है, तो ह्रियमाणाम माम, मुझ करण हरण करती हुई सीता को देखो कि हे जटायु, रावण हरण कर रहा है, तुम मुझे देखो। ऐसा वह जटायु को पुकारती हैं। तम शब्दम अव तम शब्दमवसुप्तस्तु जटायु रथ शुश्रुवे निरीक्ष रावणम क्षिप्रम वैदेहीम च ददर्श सह। अथ इस प्रकार से जब सीता का विलाप या सीता की वाणी को अवसुप्तः अन्वय में देख रहे हैं, अथ सह अवसुप्तः जटायु, वह सो रहा था, निद्रा में था, अपने घर में बैठा हुआ जटायु था। तो वह अवसुप्त जो जटायु था, अर्धनिद्रा में बैठा हुआ सोया हुआ जो जटायु था, वह तम शब्दम शुश्रुवे, उस शब्द को सुना जो पीछे सीता जी ने उच्चारण किया, ऐसे शब्द को सुना, सुन करके शुश्रुवे भूतकाल का प्रयोग यहाँ लिट लकार का कर रहे हैं।
कि वह सुप्त जटायु जो था वह सुना और सुन करके रावणम निरीक्ष, निरीक्ष अर्थात देखकर, रावणम निरीक्ष रावण को देख करके क्षिप्रम वैदेहीम च ददर्श, और शीघ्र ही वैदेहीम च ददर्श, वैदेही अर्थात सीता, विदेह राजा जनक का नाम है और वैदेही उनकी जो अपत्य संतान है वह वैदेही हैं। तो क्षिप्रम अर्थात शीघ्र, जल्द ही रावण को देखा और तुरंत विलाप करती हुई सीता को ददर्श अर्थात देखा। देख करके ततः पर्वत श्रृंग श्रृंगाभः तीक्ष्ण तुंडः खगोत्तमः वनस्पतिगतः श्रीमान व्याजहार शुभाम गिरम। ततः ददर्श देख करके सीता को देखा, उसके बाद वनस्पतिगतः अर्थात उस वनस्पति में रहने वाला, उस जंगल में रहने वाला जो वह जटायु है, वो क्या करते हैं, पर्वत श्रृंगाभ, पर्वत की ऊंची चोटी में बैठे हुए।
जी।
हमने जो पीछे चित्र देखा था वह भी किसी पर्वत की ऊंची चोटी का ही चित्र था।
जी, जी, जी।
तो पर्वत के श्रृंग में बैठा हुआ, ऊपर शिखर भाग में बैठा हुआ जो जटायु राज पक्षीराज थे, वो कैसे हैं, तो यहाँ उनके लिए विशेषण दिया तीक्ष्ण तुंडः। तुंड का अर्थ मुख होता है। तीक्ष्ण तुंडः यस्य स तीक्ष्ण तुंडः, तीक्ष्ण तुंड वाला, तीक्ष्ण मुख वाला जो जटायु है, पक्षीराज है, उसके लिए यहाँ श्रीमान और खगोत्तम दो शब्द का प्रयोग किया है महर्षि वाल्मीकि ने। कितनी क्या अद्भुत शब्द शैली है। यहाँ मनुष्य और पक्षी का भेद समाप्त हो गया। उसके कर्तव्य ने जो मनुष्य के लिए प्रयोग होता है, ऐसे ऐसे शब्दों के विशेषण जटायु के लिए प्रयोग किए जा रहे हैं। श्रीमान, श्रीमान अर्थात श्री से युक्त जो है, श्री अस्ति यस्य सह श्रीमान, माने श्री से जो युक्त है, कांति से जो युक्त है। आगे पढ़ेंगे रावण की श्री नष्ट हो चुकी है, क्योंकि रावण पाप कर्म में निरत हो गया है, वह गलत कार्य कर रहा है, तो उसकी जो मुख की कांति है, जो आभा है, वह समाप्त हो गई, क्योंकि वह चौर कर्म में प्रवृत्त है। लेकिन अपने कर्तव्य कर्म में निष्ठ जो जटायु है, वह पक्षी होते हुए भी श्री से युक्त है, क्योंकि वह सत्कर्म में अपने कर्तव्य में निरत है। तो यहाँ पर तीक्ष्ण तुंडः श्रीमान, श्री से जो युक्त है, ऐसा श्रीमान खगोत्तमः, खगेशु उत्तमः खगोत्तमः, जो पक्षियों में भी उत्तम है, श्रेष्ठ पक्षी है, वह उस पक्षी ने शुभाम गिरम व्याजहार, उत्तम वाणी को बोला, शुभ वाणी को।
सर्वोत्तम, जी, जी।
यहाँ गिर शब्द है, स्त्रीलिंग में गिरह अर्थात वाणी।
तो शुभ वाणी को व्याजहार अर्थात बोला। यहाँ वी आंग और जहार ऐसा था, तो व्याजहार का अर्थ हो गया वाणी को बोला। लिट लकार का प्रयोग यह भी है। क्या कहा? निवर्तय मतिम नीचाम परदाराभिमर्शनात् न तत्समाचरेत् धीरो यत् परोस्य विगर्हयेत। ऐसा कह के रावण को वह पक्षीराज डांटता है कि रे रावण, नीचाम मतिम परदारभिमर्शनात् निवर्तय। नीचाम मतिम का अर्थ है तुम्हारे, रे अधम बुद्धि वाले, रावण को यहाँ अधम बुद्धि कहा कि अरे अधम बुद्धि वाले, परदाराभिमर्शनात्, पर स्त्री स्पर्शनात्, दूसरे की स्त्री के स्पर्श की जो तुम्हारी बुद्धि है, ऐसी बुद्धि, ऐसी जो तुम्हारी बुद्धि है, उस बुद्धि को निवर्तय, मतिम निवर्तय, अपनी मति को, अपनी बुद्धि को तुम हटाओ, बदल दो। ऐसी बुद्धि रखना तुम्हारा अच्छा नहीं है। क्यों? धीरः तत् न समाचरेत। धीरः अर्थात धीरयुक्तः, बुद्धियुक्तः, श्रेष्ठः यह अस्ति, सह एवं न समाचरेत। जो धीर हैं, जो समझदार लोग हैं, श्रेष्ठ लोगों का यह कर्तव्य नहीं है। समाज के जो माननीय लोग होते हैं वो ऐसा कार्य नहीं करते। यत अस्य परः विगर्हयेत, इसकी निंदा होती है। विगर्हयेत अर्थात निंद्यात, इस कर्म की निंदा होती है, अन्य लोगों के द्वारा ये निंदित कर्म माना गया है, इसलिए तुम अपनी इस नीच बुद्धि को परिवर्तित कर दो और यह अपहरण कार्य जो है उसे बंद कर दो, ऐसा जटायु कहता है। पुनः क्या कहता है? वृद्धो हम त्वं युवा धन्वी ससरः कवची शरी न चाप्यादाय कुशली कुशली वैदेहीम में गमिष्यति। चुनौती भी देता है, पहले समझा रहा है फिर चुनौती देता है। कहा अहम, मैं वृद्ध हूँ, अहम वृद्धः, त्वम जो तुम हो वो कैसे हो? तो कहा सरथः, रथेन सह वर्तते इति सरथः, तुम रथ के साथ हो।
या या रथ रथ के साथ जी जी जी।
कवची, कवचः अस्यास्तीति कवची, तुम कवच पहने हुए हो, युद्ध करने में समर्थ हो। शरी, सरः अस्यास्तीति शरी, तुम धनुष बाण से युक्त हो, शर का अर्थ बाण होता है तो शर से युक्त हो। युवा, तुम युवा भी हो। अपि च मे जीवितः वैदेहीम आदाय कुशली न गमिष्यति, फिर भी, अपि का अर्थ है फिर भी, मैं जीवतः, मेरे जीवित रहते, वैदेहीम आदाय, सीता को लेकर के तुम कुशली न गमिष्यति, सह सहजता पूर्वक कुशलता पूर्वक न गमिष्यति, जा नहीं पाओगे।
बिल्कुल, क्या बात है।
उसे चेतावनी देता है और चेतावनी देने के बाद रुकता नहीं है, तुरंत प्रहार करता है, आक्रमण कर देता है। वह क्या कहा? तस्य तीक्ष्ण नखाभ्याम तु चरणाभ्याम महाबलः चकार बहुधा गात्रे व्रणान पग पतग सत्तमः। महाबलः पतग सत्तम, पतग का अर्थ होता है पक्षी। पतेन अथवा पताभ्याम गम्यते यह गच्छतीति पतगः, अर्थात जो पंख से चलते हैं उन्हें पतग कहा जाता है। तो महाबली जो पतग है, यहाँ जटायु महाबलः प्रयोग विशेषण कर रहे हैं कि जो महाबली पतग सत्तम, सत्तम का अर्थ उत्तम श्रेष्ठ है, पक्षियों में भी जो श्रेष्ठ पक्षी है वह कौन है? जटायु। उसने तीक्ष्ण नखाभ्याम, अपने तीक्ष्ण तीखे नखों के द्वारा, चरणाभ्याम अपने दोनों पैरों के द्वारा, तस्य गात्रे, तस्य रावणस्य गात्रे, रावण के शरीर में, गात्रम शरीरम, उसके शरीर में बहुधा व्रणांचकार, कई घाव कर दिए। व्रण का अर्थ होता है घाव, विस्फोट, तो कई प्रकार के घाव कर देता है। उसके बाद क्या होता है, हम शीघ्र ही इसको समाप्त करेंगे। ततोस्य ससरम चापम मुक्तामणि विभूषितम चरणाभ्याम महातेजा बभंजास्य महधनुः बभंज पतगोत्तमः, ऐसा भी दो पाठ मिलता है यहां पर कि ततः उसके बाद महातेजा जो बहुत ही तेज है, तेज से युक्त है, वह पतगोत्तम जटायु रावण के मुक्तामणि विभूषित जो धनुष बाण हैं उन धनुष बाणों को भी बभंज अर्थात भंजन कर देता है, तोड़ देता है।
हम्म हम्म। भंजन कर देता है।
फिर वह सभग सभग्न धन्वा व्यर्थो हताश्वो हत सारथि तलेनाभिजघानाशु जटायुम क्रोध मूर्छितः। वह भग्न धनवा धनुष जिसका टूट गया है ऐसा रावण, हताश्व उसके अश्व मार दिए गए हैं ऐसा रावण, हतसारथि ही उसका सारथी भी घायल हो गया है ऐसा रावण, विरथ रथ से रहित हो जाता है, मूर्छित हो जाता है और उस रावण को आंसू शीघ्र ही तलेन अर्थात पैर से जटायु जो है वो मारता रहता है और बेहोश कर देता है, मूर्छित हो जाता है। ये उसकी वीरता यहाँ पर बताई गई है। उसके बाद की कहानी अलग होती है कि रावण धोखे से जटायु को मार देता है, लेकिन एक बार रावण पर विजय प्राप्त करता है जटायु और अपने कर्तव्य का निर्वहन करता है।
मुझे तो लगता है कि ऑलमोस्ट वो विजयी है, क्योंकि आपके पास धनुष बाण है, रथ है, कवच है, सब कुछ आपके पास है और असीम शक्तियों की आप स्वामी हैं, त्रिलोक विजेता हैं, नौ ग्रहों को आपने कब्जे में किया हुआ है, आपने सारे देवताओं को कब्जे में किया हुआ है। तो फिर ऐसे दुश्मन के सामने जब एक पक्षी है जिसके पास ना तो तीर है ना बाण है, कुछ भी नहीं है, और तब भी वो आपको मूर्छित अवस्था में ला देता है, तो ऑलमोस्ट कि उसने आपका कहीं ना कहीं हनन कर ही दिया।
कुछ भी नहीं है।
बात की कहानी पे हम नहीं जाएंगे, हौसले की यहाँ पर बात हो रही थी, तो हौसले की हमेशा विजय होती है।
बिल्कुल।
क्यों? वो उसके पीछे एक बहुत ही अच्छा उदाहरण है कि सत्य के साथ जब आप होते हैं तो वो असीम शक्ति आपके अंदर स्वयं ही आ जाती है, तो उसका कितना बिल्कुल निश्चित रूप से, और इस आत्मशक्ति की निश्चित रूप से हम सभी को सराहना करनी चाहिए, अपने अंदर भी इस गुण को हमें डेवलप करना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल। आत्मशक्ति होती है।
समय हमारे पास इतना था। वेद प्रकाश जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और इतने शानदार उदाहरण को हमारे दर्शकों के सामने लाने के लिए।
धन्यवाद सर।
एक जल्दी से सूचना और दे देता हूँ आप सभी को। जैसा कि आपको विदित है कि 1 से 12 जनवरी तक का जो समय है वो राष्ट्रीय कला उत्सव का है। 2022 की ये नवीन पहल NCERT के सौजन्य से 1 से 12 जनवरी 2022 तक कला उत्सव जो कि आयोजित ऑलरेडी हो चुका है 1 तारीख से। अगर आपने अभी तक इसका लुत्फ नहीं उठाया है तो चिंता की कोई बात नहीं है, डिस्क्रिप्शन के नीचे आप एक लिंक देख रहे हैं, आपको उससे जुड़ाव करना है और आप वाकिफ़ हो पाएंगे भारत में जितनी भी विविधताएं हैं, वाद्य से लेके कला से लेके गायन से लेके उन सब असनाफ, उन सब विधाओं से जुड़ने का और घर पर रहकर उसका लुत्फ उठाने का। अगला जो सेशन है वहाँ पर अगर आप ऑनलाइन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस के बारे में कुछ महत्वपूर्ण सूचनाएं चाह रहे हैं तो फिर वेबिनार कार्यक्रम के अंतर्गत साइबर सेफ्टी एंड सिक्योरिटी एक जो वेबिनार सीरीज अभी रनिंग है उसके तहत ये खास प्रोग्राम छोटे से ब्रेक के बाद आप देखते रहिए प्रधानमंत्री विद्या चैनल। हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार।